नमस्कार दोस्तों Asv Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, इस वक्त की टॉप टू अपडेट आ रही है रसिया के सुखोई SU 57 को लेकर और फ्रांस के राफेल फाइटर जेट को लेकर। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिरकार भारत सरकार के द्वारा रिजेक्ट करने के बाद भी इंडियन एयरफोर्स क्यों रसिया से सुखोई 57 वापस से खरीदना चाहती है और इसके पीछे चाइना का क्या एंगल है। इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिरकार क्यों सिर्फ भारत के लिए फ्रांस अपनी राफेल की प्रोडक्शन लाइन को डबल करना चाहता है। बस आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक करके एंड तक देखते रहिए ताकि हमें आपके लिए और भी ऐसे ही वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं पहली अपडेट की। तो जैसा कि हमने आपको आज से लगभग तीन से चार दिन पहले ये खबर दी थी कि चाइना ने साल 2035 तक अपने एयरफोर्स में हजार से भी ज़्यादा जे ट्वेंटी फाइटर जेट को शामिल करने का टारगेट रखा है और इस टारगेट को पूरा करने के लिए चाइना ने जे ट्वेंटी के प्रोडक्शन को भी तेजी के साथ बढ़ा दिया है। हर साल चाइना लगभग 90 से लेकर 120 J twenty fighter jet manufacture कर रहा है, यानी कि हर तीन से चार दिन में एक जे ट्वेंटी चाइना बना रहा है। ऐसे में 2035 तक उसका ये टारगेट पूरा हो ही जाएगा, इस बात के काफी ज्यादा हाई चांसेस है। अब देखा जाए तो पूरी दुनिया में चाइना के सिर्फ दो ही दुश्मन देश है, पहला है अमेरिका और दूसरा है भारत। बात करें अगर अमेरिका की तो ऑलरेडी अमेरिका के पास 600 की संख्या में F thirty five fighter jet, एक सौ छियासी के करीब एफ ट्वेंटी टू रैप्टर और लगभग 20 के करीब बी ट्वेंटी सीरीज के बॉम्बर्स भी अमेरिका के पास मौजूद है। कुल मिलाकर अमेरिका के पास 800 की संख्या में स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है, यानी कि अमेरिका के लिए ये इतनी भी बड़ी चिंता का विषय नहीं है। लेकिन अगर हम अपनी बात करें तो हमारे पास आज की डेट में एक भी स्टेल्थ फाइटर जेट नहीं है। हमारा amca अभी भी अंडर डेवलपमेंट स्टेज में है और 2035 से पहले वो भी नहीं आने वाला। लेकिन इस बात की हमारी सरकार को कोई चिंता नहीं है। हमारी सरकार अभी भी फ्रांस के साथ सिर्फ राफेल डील पर ही अटकी पड़ी है, जबकि अब मामला इससे कहीं ज्यादा घातक रूप लेता जा रहा है और इस बात का पता इंडियन एयरफोर्स को पहले ही चल चुका है। इसलिए इंडियन एयरफोर्स की तरफ से एक ऐसी संभावना जताई जा रही है कि शायद इंडियन एयरफोर्स रसिया के SU 57 fighter jet को खरीद सकती है। दरअसल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पर इस आर्टिकल को ध्यान से देखिए, जिसमें ये बताया गया है कि इंडियन एयरफोर्स के फॉर्मर एयर मार्शल, जिनका नाम अनिल चोपड़ा है, उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है कि इंडियन एयरफोर्स चाइना के जे ट्वेंटी फाइटर जेट को काउंटर करने के लिए रसिया के SU 57 fighter jet को इवेल्युएट कर सकती है। साल 2018 में SU 57 programme को छोड़ने के बाद ये पहली बार होगा जब इंडियन एयरफोर्स की तरफ से पहली बार SU 57 को खरीदने में डायरेक्ट इंटरेस्ट शो किया जा रहा है। अनिल चोपड़ा सर का कहना है कि अगर जरूरत पड़ी तो शायद इंडियन एयरफोर्स रसिया से कुछ संख्या में SU 57 खरीद सकती है, जिससे अभी फिलहाल कुछ समय के लिए इंडियन एयरफोर्स की ज़रूरतें दब जाएंगी। हालांकि आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साल 2018 में जब रशिया ने अपना यही फाइटर जेट हमें ऑफर किया था, तब हमने इस फाइटर जेट को इसलिए रिजेक्ट कर दिया था क्योंकि उस वक्त रसिया के इस फाइटर जेट में काफी सारी खामियां पाई गई थी, जिसे अभी तक रसिया सुधारने की कोशिश कर रहा है। रशिया अपने SU 57 में बेहतर सेंसर्स, एवियोनिक्स और कंपोनेंट्स को लगा रहा है। साथ ही इसके डिजाइन में भी चेंजेस करके रशिया SU 57 को प्रॉपर स्टेल्थ बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसकी ये कोशिश सिर्फ और सिर्फ ऑन पेपर है। रियलिटी में ग्राउंड पर रशिया कुछ भी ज्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा, क्योंकि रशिया को इस वक्त फंड की सबसे ज्यादा जरूरत है। और ऐसे में जब रशिया यूक्रेन युद्ध चल रहा है तो रशिया अपने SU 57 प्रोजेक्ट को ढंग से फंडिंग प्रोवाइड नहीं कर पा रहा, इसलिए पूरी दुनिया आज भी रशिया के SU 57 को एक ऐसा फाइटर जेट कहती है जो कि सिर्फ नाम का फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट है। असल में उसके अंदर कोई भी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी और कोई भी बड़ी खासियत नहीं है। ऐसे में इंडियन एयरफोर्स को अगर फाइटर जेट चाहिए तो फिर फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट के लिए इंडियन एयरफोर्स को F thirty five fighter jet ले लेना चाहिए, क्योंकि भले ही F thirty five S U fifty seven से थोड़ा महंगा पड़े, लेकिन पहली बात तो वो एक प्रॉपर स्टेल्थ फाइटर जेट है और दूसरी बात, अगर इसकी दो स्क्वाड्रन भी हमने ले ली तो ये अकेली दो स्क्वाड्रन ही चाइना के सौ जे ट्वेंटी पर भारी पड़ेगी। चलिए बात करें अगर दूसरी अपडेट की, तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि भारत इस वक्त फ्रांस के साथ 26 राफेल फाइटर जेट की डील को लेकर फाइनल नेगोशिएशन कर रहा है। इसके अलावा भारत का जो एमआरएफए टेंडर है, जिसके अंडर भारत 20 बिलियन डॉलर्स में 114 फाइटर जेट खरीदने वाला है, ये टेंडर भी फ्रांस चाहता है कि उसके राफेल को ही मिले, क्योंकि भारत का ये एक अकेला टेंडर फिलहाल अभी तक का सबसे बड़ा टेंडर है जो कि किसी भी कंपनी की किस्मत पलट सकता है। लेकिन फ्रांस को पता है कि उसको ये टेंडर तब तक नहीं मिलेगा जब तक वो भारत को इस बात की अश्योरिटी ना दे कि भारत के ऑर्डर्स समय पर पूरे किए जाएंगे और समय पर डिलीवर भी किए जाएंगे, क्योंकि आज की डेट में फ्रांस और फ्रांस की डसॉल्ट एविएशन के पास राफेल के 234 ऑर्डर्स पेंडिंग में पड़े हैं, जो कि साल 2033 तक उन्हें किसी भी हाल में डिलीवर करने ही करने हैं। अब ऐसे में अगर हम भी फ्रांस को अपना टेंडर दे देते हैं तो हमारा ऑर्डर पूरा करने में शायद आराम से 7 से 8 साल तो लग ही जाएंगे। अब ऐसे में हमारे लिए फेवरेबल तो यही होगा कि हम राफेल की जगह किसी और कंपनी का फाइटर जेट खरीदे। और ये भी एक वजह है कि एमआरएफए टेंडर में सबसे ज्यादा वैल्यूएबल फाइटर जेट होने के बाद भी भारत ने अभी तक राफेल को इस टेंडर का विनर अनाउंस नहीं किया है। और इसी चीज को देखते हुए पिछले कल फ्रांस ने एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है। दरअसल खबर निकल कर आ रही है कि डसॉल्ट एविएशन ने अपनी प्रोडक्शन लाइन को इंक्रीज करने का फैसला किया है और उसके लिए डसॉल्ट एविएशन ने बजट भी अलोकेट कर दिया है। साथ ही फ्रेंच गवर्नमेंट भी नई प्रोडक्शन यूनिट को सेटअप करने में डसॉल्ट एविएशन की मदद कर रही है। रिपोर्ट्स की माने तो इस चीज की जानकारी खुद डसॉल्ट एविएशन के सीईओ एरिक ट्रेपियर ने दी है। एरिक ट्रेपियर का कहना है कि नई प्रोडक्शन प्लांट के बाद राफेल की पर मंथ प्रोडक्शन कैपेसिटी तीन यूनिट हो जाएगी और साल भर में हम 36 राफेल आराम से बना लेंगे, जो कि अभी के 18 राफेल पर ईयर मार्क से लगभग डबल होंगे। उन्होंने आगे कहा कि सिर्फ पर मंथ तीन यूनिट पर ही हम नहीं रुकेंगे, बल्कि तीन से चार और चार से पाँच ऐसे करते करते हम अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को फर्दर और बढ़ाएंगे ताकि हम अपने ऑर्डर्स को टाइम से पहले पूरा कर सके। एरिक ट्रेपियर ने आगे ये भी बताया कि भारत जैसे बड़े देशों से फ्यूचर में जो ऑर्डर्स मिलेंगे उनके लिए कंपनी ने ये बड़ा कदम उठाया है ताकि बड़े ऑर्डर्स के चलते प्रोडक्शन में डिले ना हो और डिलीवरी टाइम से हो। और आगे चलकर अगर जरूरत पड़ी तो भारत में जो डीआरएल यानी कि डसॉल्ट रिलायंस एरोनॉटिक लिमिटेड का जो नागपुर में जॉइंट वेंचर है उसे भी यूज में लाया जाएगा और भारत से ऑर्डर्स को पूरा करके पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट किया जाएगा, जो कि आने वाले समय में भारत के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल साबित होगा। अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या फ्रांस भारत के ड्रेल में अपनी प्रोडक्शन लाइन को सेटअप करता है या फिर नहीं। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को अपना एमआरएफए टेंडर राफेल को दे देना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना। और जाने से पहले ASV knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।